प्रक्टिस करेंगे इसमें हम जी एस के प्रश्णों पर और इन सभी टेस्ट की प्लेश्ट बना रखी है वहां पर आप टेस्ट नमपर वन से लेकर 151 या जो भी नए टेस्ट आएगा वहां तक पहुंच सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका तो उसलिए व्यापारिक पबने हैं जो ट्रेड विंड है वो उथरी गोलार्द में क्लॉक्वाइज विक्षेपित हो जाती है एंटी क्लॉक्वाइज विक्षेपित हो जाती है कोई प्रॉपभब नहीं पढ़ता हो प्रोक्ट MAY से कोई है आर्थ यानि प्रत्वी ठीक है यह बीच में एक क्विटर लाइन है यह हो गया उतरी गुलार्द यह हो गया दक्षनी कुलार्द तो इसमें पूछ रहा है तो कोरियलिसवल के कारण और फैरल नियम के कारण जो ट्रेड विंड यानि व्यापारिक पबने उतरी गुलार्द में क्लोक वाइज ठीक है जैसे घड़ी चलती है यानि क्लोक वाइज विक्षेपित हो जाती है अच्छा यही चीज अगर चक्रवाद के लिए हो जाए तो उल्टा हो जाएगा वह एंसे होता है एंटिक्लोक वाइज तो कोरियोलीसफड और फेरल के नियम की कारणा वेपारिक पपने हैं जो ट्रेड विन्ड हैं वो उतरी गोलार्द में अपनी दाहिनी और यानि टाउक वाइज तसा दक्षणी गोलार्द में अपने बाइज और यानि एंटीक्लोक वाइज विक्षभित होती है इसको त्वीपिया देश है वो है मेलिटेरियान सी में यानि भूमद सागर में आवस्थित एक दूइपिया देश है और इसकी राजधानी है वे लेटा दो statement वाला यह प्राश्ण है नम्रिकित कत्नों पर विचार करेंगे विस्व का सबसे उचा पठार आनातोलिया का पठार है और आनातोलिया का पठार तर्की के एंटेक एबम टारस रणियों के मद धिस्तत है यह तो लिउसेंट में पढ़ा होगा विस्व का सबसे उचा पठार तिबबत का पठार है गलता है पहला statement दूसरा वाला सही है अनातोलिया का पठार तर्की के एंटेक एबम टारस रणियों के मद धिस्तत क्वेवल वी है इसका अंसर हो जाएगा देखें विस्व का जो सबसे उचा पठार है वो तिबबत का पठार है नकी अनातोलिया का और इसकी उचाई है 5000 मिटर जो उत्तर में कुनलून वो दक्षण में हिमाले परवत से घिरा हुआ है और अनातोलिया के पठार को तर्की का पठार भी कहा जाता है इसकी जो औसा त पठार जो चाही है वो तिबबत के पठार जे वहत कम है 800 मिटर मॉंट्रियल नगर नम्ली के दमाइसे किस नदी के किनारे इस्तर थैं कानाडा का जो मॉंट्रियल ठीक है यह सेंट लॉरेंस नदी के किनारे एह है इसका अंसार है यह नमबर इस पर कॉल्या वाटसप कर गया फुल टस्ट इस सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आरो एरो की देखिए मॉंट्रियल जो है वो कनाडा में इस्तर और सेंट लॉरेंस नदी के किनारे वस्तर वेस्विक इस्तर पर नदीयों के किनारे जो नगर इस्तर थैं मैच करने के लिए पूछ लेता पीसी एसी पूछता है आरो भी पूछता है कि कॉश्चन नंबर फाइव पर आजे नम्रेखित कतनों पर विचार करेंगे तीन यहां कथाने कौन साइस में सही होगा अमूर नदी भारत वे चीन की सीमा बनाती है लिंपोपो नदी भूमत रेखा को द जायरे यहां कंगो भूमत रेखा को दोबार करती है तो तीनों के तीनों यहेंगAw io एह उसे कोई भी सई नहीं है कि अothe taking आमूर नदी जो है वो चीन और रूस की सीमा बनाती है लिंपोपो नकर रेखा यानई एकवेटर को दोबार करती है और जायरे लिम्पोपो मकर रेखा यानि ट्रॉपिक ऑप कैप्रिकॉन को दोबार कटती है और जाइरे या कंगो भूमद रेखा को दोबार कटती है यानि एक्विटर को कोशन नमबर 6 पर आजए किसी इस्थान पर अनेक वर्सों में मापी गई मौसम की ओसर दसा को जलवाई हूए यानि क्लाइमेट कहते हैं और मानसून एक अर्वी भासा का सब्द है इसमें कौन सा सही है ठीक है अनेक वर्सों में यानि लॉंग टर्म प्रोसेस है क्लाइमेट औरिते पहले ही बताया और सोट्टन होता है मौसम ब्हलиновा यह कांसर आंगे मानसून शब्स जो है वे अर्वी के मौसम से लीया गया जिसका अर्थ होता है मौसम मौसम बायू मंडल में दिन परते दिन होने वाला परिवर्टन है तथा किसी इस्थान पर अनेक वर्षों में मापी गई मौसम की जो और शत्र दशा है उसको जलबायू करते हैं यानि क्लाइमेट कोशन बर सेवन पर आजए भारत के किस भाग में लोटते हुए मौसम पूछा आए से अंशन में तो देक्षनपश्री म मौनसून के करण बर्षा होती है से तो यह यह तो होगा नहीं हिसके रिटर निंग इस्थल भागों से लोटकर बंगाल की खाड़ी की और बहती है और यह मानसून के लोटने का मौसम होता है भारत के दक्षन भाग विशेशकर तमिल नाडू के छेत्र में इस मौसम में वर्षा होती है नीचे दियेगे कधन कारणों पर विचार करना यह है कधन यह है कारण व्याख्या करेगा तो यह होगा नहीं करेगा तो यह होगा कोई सही गलत होगा तो आंसर इन में से दिया जाएगा भारत की जलवायू को मौनसूनी जलवायू कहा जाता है क्योंकि भारत की इस्तिती उष्ण कटी बंद में होने के करण अधिकतर वर्षा मौनसूनी पबन से होती है बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेट्मेंट और व्याख्या भी करता है ये है इसका आंसर देखें भारत की जो जलबायू है मौनसूनी जलबायू कहा जाता उसको क्योंकि भारत की इस्तिती उश्ण कटी बंद में होने के करण अधिकतर वर्षा मौनसूनी पबनन से होती है क्लाइमिट के निडवारण के लिया निमेलकilippa से मेहत्पून कारक होते हैं। इस्तिति उचाई समुधिरतल से दूरी, तीनों है डी है, किसी स्थान की जलवायू इसकी इससी इस्तिति ऊचाई समुधिरतल से दूरी पर निर्फर करती है, इसले हमें़end भारत की जलवायू में छेत्र विहींता कानुफभ जो है, कि विश्चन नमबर दस पर आज़िए भारत में ऊश्ण कटी बंदे वर्षा नम्लिकित मैंसे ऊश्ण कटी बंदे वर्षा वन नम्लिकित मैंसे कहां नहीं मिलेंगे यानि ट्रॉपिकल एवर्ग्रीन फॉरस्ट ठीक है 200 सेंट्रिमेटर से अधिक वर्षा होती है यहां यहां मिलेंगे शंकु धारी या कॉंड धारी वन तो उच्ण कटी बंदे वर्षा वन यानि ट्रॉपिकल एवर्ग्रीन फॉरस्ट उन छेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा जो है वह बहुत अधिक होती है यह वन जो है वह इतने घने होते हैं कि सूर का जो प्रकास है वह भी जमीन तक नहीं पहुंच पाता यह वन वर्ष के अलग-अलग समय में अपनी पतियां गिराते हैं फलसरूप होता क्या हमेशा हरे भरे दिखाई देते हैं इसलिए इने सदाबाहर वन भी कहा जाता यानि ट्रॉपिकल एवर्ग्रीन फोरस्ट यह भारत में आपको की गई है फीमेल बना दिया देखिए उस समय जब था यह तो उत्तर प्रदेश में था लेकिन वर्दमान इस्थिति क्या है उधम सिंग नगर वह भी पंत नगर में देखिए गोविंद बल्लब पंत क्रशी अवं प्रधो की विश्विद्याले भारत का पहला क्रशी विश सिना नहीं एक कर दिया विश्विद्याल हुद्हम सिंह नगर में है यानी उत्राघंड में और के म gray सेहर में तो डी है sy10 को को नदेधगा मरीज मैं से किस देश को कहा जाता है योरप का मरीज किसको कहा जाता है योरप का मरीज कहा जाता है तुर्की को तो योरप का मरीज तुर्की को कहा जाता है यह काला सागर भूमद सागर के माद देश्थत है तुर्की किंदो सागरों के माद देश्थत है यह भी पूछा जा चुका है UPSC Civil से बावित तक में पुछे जा चुका है परकी मरमरा सागर तुर्की के एशियाई भाग है वो यूरोपिय भाग को अलग करता है तुर्की की राजधानी अंकारा यूरोपिय भाग पर अवस्तेत है और तुर्की का नया नाम है तुर्कीय बदला हुआ नाम मतलब कॉस्चन अबर 13 पर आजएए नम्रिकित कथनों पर विचार करेंगे दो कथने आपर कौन साइस में सही होगा स्विर्जर लेंड को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है ögर्र शुम बोल्ट जल्धारों को यरॉप का गर्म कंबल के उपनाम से जाना जाता है और यह ठंडी घरम जल्धारा इंपंट थे कि यह हम ê UM を यह भूल्ट या पेरु एक ठंडी जल्धारा थो यह उता सथ पहलावाला स्ट्ट्मेंट कि बन दूसरा वाला इसी है गल्फ स्ट्रीम जल्धारा को यॉरप का गर्म कमल के उपनाम से जाना जाता है ना कि हमबोल्ट या पेरु को यॉरप का जो खेल का मैदान है वो है सुर्जर लेंड कोश्चन नुम्बर 14 पर आज़े नमलिकित मैसे किस देश को यॉरप का भारत कहा जाता है यॉरप का भारत कहा जाता है इटली को यॉरप का भारत कहा जाता है क्योंकि यह भी भारत की तरह एक क्रशी प्रधान देश है क्रशी प्रधान देश है और यहां हिमाले की तरह है आल्फ्स माउंटेन नमबर फिप्टीन पर आजए ये दो स्टेट्मेंट वाला प्रश्ण है कौन साइस में करेक्ट होगा ला नीना एक शीतल जल्धारा है जिसकी उत्पत्ती पेरू के तटवर्ती शित्रों में होती है और एल नीनो एक गर्म जल्धारा है ये इंपोर्टन एक शीतल जल्धारा जिसकी उत्पत्ती पेरू के तटवर्ती शित्रों में होती है वहीं एल नीनो एक गर्म जलधारा है इसकी उत्पति पेरू के तट पर समना अंतर उत्तर से दक्षण की और होती है कोईशन नमबर 16 पर आजएए मुलाव मेग यानि मदर ऑफ पर्ल क्लाउड का निर्मान में से किस मंडल में होता है इनका निर्मान उसी मंडल में होता है जिसमें ओसोन लेयर पायाओ जाती है तो संताप मंडल में में स्ट्र यानि स्टेटोस्पेयर में विसेश प्रकार के लिए मेगों का निर्माण होता है विसेश प्रकार के लिए मेगों का निर्माण होता है जिसे मुलाब मेग यानि Mother of Paul क्लावड कहते है और इसी मंडल में ओजोन प्रत्वी पाए जाती है यानि स्टेटोस्पेयर में जो सूर से आने वाली हानिकारक परवेंगनी किर्णों का उप्षोषित करके प्रत्वी पर जाने से रुखती है नमबर 17 दो स्टेटमेंट वाला प्रश्ण सूर से प्रत्वी तक पहुंचने वाले सौर विकीरण उर्जा को सूरिताब कहते हैं यह लगू उर्जा तरंगों के रूप में सूर से प्रत्वी पर पहुंचती है बिल्कुल यह करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसकांजर होंत starch नम्रीक तमनला से किस नदी पर बना है important जल परपाज है। एक्जाम में कई वार प्रश्ण बने नर्मदा नदी पर है आप्सन में नर्मदा न दी ही नहीं है तो डी है इसकांजाना कि देखिए धुआधार जलब पर जो है वो नर्मदा नदी पर रिस्थत है वकी चूलिया चूलिया जलब पर पाथ वह चंबल नदी पर चुत्रकूट जलब पर पाथ वह इंद्रावती नदी पर कोशन नबर 19 पर आजए अम्रीकित कतनों पर विचार करेंगे काली मिट्टी का निर्मान बेशाल चट्टानों के तूटने फूटने से होता है और इसमें आयरन चूना अलमूनियम तिथा मैगनिशियम की बहुलता होती है कमी होती है देखिए बहुलता ही होती है करेक्ट है तो काली मिट्टी का निर्मान बेशाल चट्टानों के तूटने फूटने से होता है इसमें आयरन चूना पत्था मैगनिशियम की बहुलता होती है तो करेक्ट होगे दोनों के दोनों स्टेट्मेंट काली मिट्टी को रेगुर सोयल के नाम से भी जाना जाता है इस मिट्ट का रंकाला रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है इसको Ja सागर से नहीं लगा है सभी नहीं लगे है कजाकिस्तान उजवेकिस्तान लगा तुर्कमेनिस्तान लगा यही आंसर है थे के 거 TOM-2 यो कजाकिस्तान उजवेकिस्तान नमबर 21 पर आजे संयुक्त अरब अमीरात फारस की खाड़ी से सरलगन अरब प्रायदीप का एक देश है जो साथ अमीरातों से मिलकर बना है इन साथ अमीरातों में अबुधाबी सबसे बड़ा है बिलकुल यह करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेट्वेंट सी है इस कांसर तो संयुक्त अरब अमीरात में अबुधाबी अजमान दुवई फुजेरा रस अलखेमा सार जहां और उम अल केवेन है सबसे बड़ा है अबुधाबी नमबर 22 पर आज़े नमलिकित कत्मों पर विचार करेंगे भारत और चीन के मदर सीमा रेखा को मैक मोहन रेखा कहते हैं और यह है 1914 में सिमला में निर्धारित की गई थी यह करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेट्मेंट सी है इसका अंसर देखें मैक मोहन रेखा जो है वो भारत और चीन यानि तिबबत के बीच सीमा रेखा है यह अस्तित में आई थी 1914 में भारत की ततकाली इंविटे सरकार और तिबबत के बीच सिमलास समझ होते गे जो हुआ था उसके तहत कोश्चन अबर 23 पर आजए नीचे सूची एक सूची दो के साथ सुमलित कर दिजिए सूची एक में कुछ वनों के प्रकार और सूची दो में है वनों के एक्जाम्पल और यह हैं वनों के प्रकार रोजबुड महोगनी पीपल नीम खैर बबूल पाइन देवदार रोजब इनके लिए होती है पीपल नीम होगे पतज़ड बन खैर बबूल कंटीली ज़ड़ियां पाइन देवदार होगे परवतिय बन तो एक हो गया टू और बीका हो गया ओर एक टू भीका फोर सी हो गया फ्रिसकान सर जो देखे रोजबुड हो गया महोगनी हो गया अबनूस हो हो गया एबोनी हो गया यह उस्न कटी बंदे वर्सा बन है ट्रॉपिकल एवर ग्रीन फोरेस्ट पीपल नीम उस्न कटी बंदे पनपाती बन या फिर पतज़ड बन के लो इनको खैर बबूल कंटीली जहाणियां पाइन देवदार हो गए परवतिय बन है कि कुश्य नूब देशूडियस फोरेस्ट या पतज़ड बन इनको कहलो है कि भारत के बहुत बड़े भाग में ओशन कटी बनते हैं पतज़ड बन पाए जाते हैं इन बनों को ही मांसूनी बन भी कहा जाता यह कम घने होते हैं और वर्ष के एक निश्चित समय में अपनी पत्तियां गिरा ज तो इसलिए इनको पतिशड बन कहा जाता है और जो सदा बहार वन होते हैं अलग-अलग समय में पत्तियां गिराते हैं अपनी इसलिए हरे भरे दिखाई जाते हैं कि भारत में जंगली गधे का जो प्रकृतिक निवास स्थान है वो गुजरात का कच्छ का रन है और प्रते दोनों स्टेटमेंट सी है इसका अंसर देखे भारते जंगली गधा अभ्यारण जिसे कभी-कभी जंगली गधा वन जीव अभ्यारण के रूप में जाना जाता है भारत के गुजरात राज में कच्छ के छोटे रन में सता है तो पहला वाला स्टेटमेंट सही है दूसरा भ कर सकते हैं फूल टैस्ट पीडिया प्राप्त कर सकते हैं यह नम्बर एस पर कॉल्या वाटसप करके पेर टेलिग्राम गृप से जॉइन होकर तो हर दिन प्रैक्टिस करते रहेगा धन्यवाद